हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope so अच्छे ही होंगे। दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन से कुछ इस तरह का Dp Logo बनाना चाहते हैं नया साल, मकर संक्रांति एवं गणतंत्र दिवस का, तो बहुत ही आराम से बना सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक बहुत ही अच्छे से देखना है ताकि आप भी अपने फ़ोन से खुद से ऐसे Dp Logo बना सको। दोस्तों इसका PLP file and all PNG मैं आपको दे दूंगा, उसमें पासवर्ड लगा होगा और पासवर्ड आपको इसी वीडियो में दो स्टेप में देखने को मिलेगा। तो इसीलिए आप वीडियो को शुरू से अंत तक बहुत ही अच्छे से देखिएगा ताकि आपको जिप फाइल का पासवर्ड मिल जाए और जिप फाइल को आप अनजिप कर सके। दोस्तों ऐसे Dp Logo बनाने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है pixellab. Pixellab application का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। प्ले स्टोर पे भी आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। चलिए दोस्तों समय न गवाते हुए करेंगे वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन के द्वारा आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों यहां से करते हैं हम वीडियो को कंटिन्यू। दोस्तों अपने फ़ोन में pixellab एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद जैसे ओपन करेंगे तो न्यू में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। बीच में दिखेगा कुछ इस तरह का न्यू टेक्स्ट। सबसे पहले यहाँ से आपको न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर देना है। न्यू टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए लेफ्ट साइड में ऊपर एक डिलीट का बॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद मैं जो आपको PLP file and all materials दूंगा वहाँ से आपको एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से हम एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेते हैं। बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया है। इसको नीचे से राइट कर देंगे। जैसे राइट करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे दोस्तों, इसको स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे दोस्तों चले जाएंगे रिलेटिव साइज पे कुछ इस तरह से, और यहाँ से इसको कर देंगे पूरा हंड्रेड। जैसे हंड्रेड कर देंगे उसके बाद यहाँ से कर देंगे राइट। तो इस तरह से हमने बैकग्राउंड अपना ले लिया है। और दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे जो हमने टेक्स्ट पीएनजी वहाँ बना के रखा था उसमें से सबसे पहले सेलेक्ट कर लेंगे आप सभी देशवासियों को। उसका पीएनजी लेने के लिए सेम इसी तरह से लेफ्ट साइड से सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से अपना टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अपना टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लिया, इसको नीचे से राइट कर देंगे।
जैसे राइट करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। दोबारा दोस्तों हम बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, रिलेटिव साइज पे चले जाएंगे, इसको यहाँ से कर देंगे बढ़ा के हंड्रेड और दोबारा दोस्तों यहाँ से कर देंगे हम राइट कुछ इस तरह से। तो देख सकते हैं हमने एक टेक्स्ट पीएनजी आप सभी देशवासियों को ले लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे हम लेंगे नए साल दो हज़ार तेईस का टेक्स्ट पीएनजी, उसको भी हम बना के रखे हुए हैं तो वो भी सिलेक्ट कर लेते हैं। उसको भी सिलेक्ट करने के लिए सेम इसी तरह से लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से अपना टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने नया साल दो हज़ार तेईस का टेक्स्ट पीएनजी ले लिया है। इसको नीचे से राइट कर देंगे। जैसे राइट करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे आएगा। दोबारा दोस्तों बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, रिलेटिव साइज पे चले जाएंगे, इसको यहाँ से कर देंगे हंड्रेड कुछ इस तरह से, तो परफेक्ट हमारा टेक्स्ट पीएनजी फिट हो जाएगा। और यहाँ से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम ले लेंगे मकर संक्रांति एवं गणतंत्र दिवस का टेक्स्ट पीएनजी, उसको भी सिलेक्ट करने के लिए सेम इसी तरह से लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस का आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से मकर संक्रांति और गणतंत्र दिवस का टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अपना टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लिया है। इसको भी नीचे से राइट कर देंगे तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। दोबारा दोस्तों हम बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, रिलेटिव साइज पे चले जाएंगे और यहाँ से कर देंगे इसको भी हंड्रेड, तो परफेक्ट हमारा टेक्स्ट पीएनजी फिट हो जाएगा और यहाँ से कर देंगे राइट। इसके बाद दोस्तों एक मकर संक्रांति का और गणतंत्र दिवस का हम फोटो पीएनजी ले लेंगे, वो भी हमने पहले से बना के रखा तो उसको भी सिलेक्ट कर लेंगे। उसको सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों फोटो पीएनजी हमने सेलेक्ट कर लिया है। इसको नीचे से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से, तो आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। दोबारा दोस्तों बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, रिलेटिव साइज पे चले जाएंगे और यहाँ से इसको भी कर देंगे हंड्रेड, तो परफेक्ट हमारा फोटो पीएनजी फिट हो जाएगा। इसको यहाँ से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से। इसके बाद दोस्तों नीचे हम ले लेंगे कि हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाओं का टेक्स्ट पीएनजी, उसको भी हम बना के रखें, उसको भी लेने के लिए सेम इसी तरह से लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस का आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अपना टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लिया कि हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाओं वाला, और इसको भी नीचे से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से, तो आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। दोबारा दोस्तों हम बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, रिलेटिव साइज पे चले जाएंगे और यहाँ से कर देंगे हंड्रेड, तो परफेक्ट हमारा टेक्स्ट पीएनजी फिट हो जाएगा और यहाँ से कर देंगे राइट।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम एक पीएनजी का रेड कलर का शेप लेंगे नीचे लगाने के लिए। उसको सेलेक्ट करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से शेप पीएनजी ले लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने शेप पीएनजी ले लिया है, इसको नीचे से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से, तो आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। बीच वाले ऑप्शन पे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे चले जाएंगे रिलेटिव साइज पे, इसको भी यहाँ से कर देंगे हंड्रेड, तो परफेक्ट हमारा शेप पीएनजी यहाँ पे फिट हो जाएगा। और इसको यहाँ से कर देंगे राइट, तो कुछ इस तरह से लगभग लगभग परफेक्ट हमारा Dp Logo बनने वाला है। यहाँ पे दोस्तों उसके बाद चलेंगे हम अपना फ़ोटो पीएनजी लगाने के लिए। आप जो फ़ोटो पीएनजी लगाना चाहते हैं वो सिलेक्ट करेंगे। उसको सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से आप अपना फ़ोटो पीएनजी सेलेक्ट कर लेंगे जो आप लगाना चाहते हैं। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अपना फ़ोटो पीएनजी ले लिया है। कुछ इस तरह से थोड़ा सा मैं क्रॉप कर लूँगा कुछ इस तरह से, और नीचे से कर देंगे राइट। जैसे राइट करेंगे आप भी अपने फ़ोटो पीएनजी को तो कुछ इस तरह से स्क्रीन पे आ जाएगा। इसको मोटे वाले बिंदु पर टैप करके दोस्तों कुछ इस तरह से थोड़ा हम छोटा कर लेंगे। फ़ोटो पीएनजी पे टैप करके दोस्तों कुछ इस तरह से हम यहाँ लेंगे और यहाँ पे लाने के बाद आप अपने फ़ोटो पीएनजी को आप अपने हिसाब से बहुत ही अच्छे से फिट कर लेंगे ताकि देखने में कुछ इस तरह से अच्छा लगे। जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों, जैसे मैं कर रहा हूँ फ़ोटो पीएनजी फिट कुछ इस तरह से। यहाँ पे दोस्तों आप अपना नाम लिखना चाहते हैं उसके लिए एक न्यू टेक्स्ट लेंगे। उसके लिए न्यू टेक्स्ट लेने के लिए ऊपर चलेंगे, प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट ले लेंगे, स्क्रॉल करके इसको दोस्तों नीचे ले आएंगे, डबल टैप कर देंगे और यहाँ से कर देंगे बैक। दो भी दोस्तों आपका नाम होगा कुछ इस तरह से यहाँ पे लिख लेंगे। तो मैं यहाँ पे Deva Graphics कुछ इस तरह से लिख लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों लिखने के बाद सिंपली राइट में ओके कर देंगे सबसे ऊपर, तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। तो इसके बाद दोस्तों ए वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ से दोस्तों ए बी फॉन्ट पे चले जाएंगे, इसका फॉन्ट हम सेलेक्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से। दोस्तों ये वाला फॉन्ट मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, नीचे दोस्तों राइट कर लेंगे, स्क्रॉल करेंगे, दोबारा स्क्रॉल करते यहाँ पे टेक्स्ट साइज पे चले जाएंगे। इसका साइज हम कुछ इस तरह से बढ़ा लेंगे ताकि देखने में अच्छा लगे कुछ इस तरह से। 78 कर देंगे, यहाँ से कर देंगे राइट, स्क्रॉल करेंगे दोस्तों बीच में चले जाएंगे कुछ इस तरह से। यहाँ पे हम अपनी जो टेक्स्ट हमने लिखा था उसको परफेक्ट फिट करने के लिए बीच में ले जाएंगे। उसके बाद दोबारा दोस्तों हम एक न्यू टेक्स्ट लेंगे, न्यू टेक्स्ट ले लेंगे, दोबारा इसको भी नीचे कर लेंगे, डबल टैप करके यहाँ पे बैक कर देंगे। और जो भी दोस्तों आप अपना टाइटल अगर कुछ आप अपने बारे में लिखना चाहते हैं तो बहुत ही ईजिली लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ दोस्तों मोबाइल ग्राफिक डिजाइनर कुछ इस तरह से, सिंपली कुछ इस तरह से हमने लिख दिया है। यहाँ से कर देंगे ओके, कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। इसको भी दोस्तों टैप करके बीच में ले आएंगे, ए वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे, स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, चले जाएंगे यहाँ पे ए बी फॉन्ट पे। इसका भी हम फॉन्ट आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से, यहाँ से कर देंगे ओके। देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह से आ चुका है। अब हम इसमें एक कलर डाल देंगे। कलर डालने के लिए ए वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, कलर पे चले जाएंगे कुछ इस तरह से। यहाँ से एक येलो कलर हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों दोबारा हम ए वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, यहाँ पे चले जाएंगे रिलेटिव पोजीशन पे कुछ इस तरह से, इसको हम बीच में कर देंगे तो परफेक्ट हमारा नाम और हमारा जो टाइटल हमने लिखा था ये फिट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों इसके साइड साइड से लगाने के लिए एक वाइट कलर का हमने शैडो पीएनजी बना के रखा था, उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसको सेलेक्ट करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से अपना शैडो पीएनजी सेलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अपना वाइट कलर का शैडो पीएनजी ले लिया है। इसको नीचे से कर देंगे राइट, तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे चले जाएगा और बीच वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ से चले जाएंगे दोस्तों रिलेटिव साइज पे कुछ इस तरह से और यहाँ से इसको बढ़ा के कर देंगे हंड्रेड और यहाँ से कर देंगे राइट कुछ इस तरह से। देख सकते हैं दोस्तों परफेक्ट हमारा Dp Logo बन के तैयार हो चुका है। इसके बाद दोस्तों इसको हम एक बार कर लेंगे ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट करने के लिए सेम लास्ट वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे, यहाँ से कर देंगे ट्रांसपेरेंट और इसको आपको अपने गैलरी में अब सेव कर लेना है। दोस्तों गैलरी में सेव करने के लिए सबसे ऊपर एक शेयर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। बीच में देखिएगा दोस्तों आपको डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके सबसे नीचे अल्ट्रा कर देंगे और यहाँ से कर देंगे सेव टू गैलरी। जैसे सेव टू गैलरी करेंगे दोस्तों तो ये Dp Logo बन के आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।